नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Cricket Line Guru channel में। भाई सात तारीख को रोज बाउल साउथहैम्पटन में खेले गए इंग्लैंड इंडिया के बीच पहले टी ट्वेंटी में हार्दिक के ऑलराउंड प्रदर्शन के सामने इंग्लैंड घुटने टेकने पर मजबूर हो गई और पचास रनों से करारी हार झेलनी पड़ी। देखा जाए तो इस जीत में दीपक हुड्डा और सूर्यकुमार यादव का भी योगदान रहा, जिन्होंने मिलकर तेजी से बहत्तर रन जोड़े, जिसमें सात चौके और चार छक्के शामिल थे। इनके बाद रनों का पहाड़ खड़ा करने का जिम्मा उठाया hardik pandya ने। तैंतीस गेंदों में इक्यावन रनों की शानदार पारी के साथ ही हार्दिक ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में करियर का पहला अर्धशतक लगाया। एक समय ऐसा था जब टीम इंडिया दो सौ प्लस का स्कोर आसानी से खड़ा कर सकती थी, लेकिन आखिरी के चार ओवर में लगातार विकेट गिरते गए और इंडियन टीम एक सौ अट्ठानवे रन बना पाई। टारगेट का पीछा करने उतरी इंग्लिश टीम को पहले ही ओवर में भुवनेश्वर कुमार ने जबरदस्त झटका दिया और कप्तान जॉस बटलर को डक पर आउट कर दिया। हालांकि दाविद मलान ने पारी को संभालने की कोशिश जरूर करी, लेकिन पांचवें ओवर की दूसरी गेंद पर हार्दिक ने इनको वापस पवेलियन भेजा और इसके ठीक तीन गेंद बाद लियम लिविंगस्टोन का भी विकेट चटकाया। अब पावर प्ले में तीन विकेट गिरने के बाद ठीक सातवें ओवर में हार्दिक ने जेसन रॉय को भी पवेलियन भेजा, जो कि इंग्लिश टीम की तरफ से बॉल वेस्ट करते दिखाई दिए थे। अब इस बीच yuzvendra chahal भी दो विकेट निकालने में सक्सेसफुल रहे। सेट हो रहे हैरी ब्रूक और मोइन अली को चहल ने चलता किया, तो वहीं हार्दिक ने एक बार फिर अपना कमाल दिखाया और सैम करन को दिनेश कार्तिक के हाथों कैच दिलाकर विकेट निकाला। नीदरलैंड दौरे में धमाकेदार प्रदर्शन करने वाली इंग्लैंड टीम को शायद इंडिया के इस उम्दा प्रदर्शन की उम्मीद न थी और टीम एक सौ अड़तालीस पर तीन बॉल शेष रहते ऑल आउट हो गई। अब दोस्तों अगला टी ट्वेंटी मुकाबला नौ जुलाई यानी कि कल शाम को बर्मिंघम में इंडियन टाइमिंग के अनुसार सात बजे से खेला जाएगा। देखते हैं क्या टीम इंडिया इस मैच को जीतकर सीरीज अपने नाम करने में सक्सेसफुल हो पाती है या नहीं। क्रिकेट की तमाम latest updates जानने के लिए सब्सक्राइब करें Cricket Line Guru channel को और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें। Also follow us on Instagram for quick updates.